So what's up everyone, myself is Manwadi Caban, आज की इस वाले वीडियो पे मैं साइन्स रीडर व्यूपॉइंट का चैप्टर्स को एक्स्प्लेंट करने वाला हूँ I hope आप लोग को ये एक्स्प्लेंशन अच्छा लएगा तो चलिए बीना किसी देर के शुरू करते हैं आज का वीडियो अब यहाँ पे हमें 3707 कोच नंबर को दिखाए जाता है जहाँ पे बहुत बुरी तरीके से आग लगा हुआ था हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि जितने सारे लोग उस मेट्रोरेल के कोच में थे वो सब के सब मारे गए थे सिवाए एक आदमी के जो उस आग के अंदर से भी चल रहा था तभी हमें दोगजा का कोच का सिन दिखा जाता है जहाँ पे सारे के सारे लोग बक्स को धूनने का पूरा कोशिश कर रहे थे यहाँ पे तो वो लोग एक दूसरी के साथ ही लड़ने लग जाते हैं बक्स को धूनने के लिए अब यहाँ पे दोगजा एंड कीम नमून के बीज में बाते होने लगता है अब कीम नमून ने तो यहाँ पे अल्यड़ी दोगजा को ओफर किया था उसके साथ हाथ मिला लेने के लिए अब दोगजा भी यहाँ पे सोस रहा था कि अगर वो अभी इस पॉइंट अफ टाइम पे कीम नमून के साथ हाथ मिला लेता है तो वो रिसेंट वाले कुछ टाइम तक तो यहाँ पे सर्वाइव करका पाएगा है इसका मतलब उसका सर्वाइवल गैरेंटेड हो जाएगा यहाँ पे अगर डोगजा रुइन वर्ल्ड सर्वाइवल सीरीज को पड़ा ना हुआ होता तो साय से आज उसका यहाँ पे डिशियन अलग होता और वो यहाँ पे कीम नमून का जो ओफर था उसे एकसेट भी कर लेता बट यहाँ पे डोगजा एक रीडर था और उसे पता था कीम नमून के बेवियर के बारे में कीम नमून किस तरीकी का फ्यूचर होल करता है यह भी डोगजा को पता था तभी यहाँ पे कीम नमून डोगजा को हटा देता है खुद के रास्ते से वो यहाँ पे फिर से उस Old Lady को मारने के लिए जाने लगता है Kim Namoon यहाँ पे इस Old Lady को एक Insect कहके पुगारता है वो यहाँ पे यह भी कहता है कि वो इस जैसा कमजोर Insect को तो यहाँ पे बचने नहीं दे सकता बट तभी यहाँ पे डोगजा Kim Namoon के हाथों को पगड़ लेता है और उसे रोग देता है यह देखे तो Kim Namoon भी यहाँ पे गुस्सा हो जाता है और डोगजा को पूछ लेता है कि वो क्या यहाँ पे कर रहा है क्या वो खुद को एक hero of justice सोच रहा है या फिर उसके पास कोई dual personality या फिर और कुछ है किंग नमून तो यहाँ पे गुस्से में डोगजा को कहता है कि जितने सारे adders के साथ आस तक उसने मुलाकात किया है सबके सब इस जैसे similar behavior को रखते हैं यह सब को सुनके तो डोगजा गुस्सा था और वैसे भी ruined survival world को पढ़के भी डोगजा सबस्यादा नफरत करता था कीम नमून की character से ही कीम नमून यहाँ पे directly डोगजा को कहता है कि उस जैसे person कोई कीम नमून सबस्यादा hate करता है अब यहाँ पे कीम नमून के पास कोई एक type का power आ जाता है और वो directly डोगजा के मूँ में एक punch माने का कोशिश करता है अब यह punch का stripe बहुत ज़्यादा powerful था बर डोगजा खुद के reclaim से इसको use करते हुए उस punch को dodge कर लेता है अब कीम नमून को भी यहाँ पे समझ आ गया था कि उसके body के उपर कुछ नकुस तो हुआ है डोगजा को भी यहाँ पे समझ आ जाता है कि इस लड़के का adaptability इस world के साथ बहुत जल्दी हो रहा है तब ही कीम नमून डोगजा के उपर एक और पांच मारता है और डोगजा खुद के हाथ से उस punch को block करने का कोशिश भी करता है डोगजा को समझ आ जाता है कि कीम नमून यहाँ पे जो power को use कर रहा था उसका नाम था AG teenager यह एक type का skill था डोगजा को पता चल जाता है कि कीम नमून already खुद के skills को manifest कर चुका है कीम नमून तो खुद के full power से डोगजा के उपर punch माने का कोशिश करता है बट डोगजा यहाँ पे कुछ करते हुए कीम नमून के punches को dodge करता है कीम नमून खुद के पास इतना ज़्यादा power देखके तो बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है वो यहाँ पे हसने लगता है और कहता है कि सच में उसे भी नहीं लगता था कि वो इतना ज़्यादा powerful है बट यह power उसे बहुत ज़्यादा पसंदा रहा था दोगजा यहाँ पे सोचता है कि इसी adaptability की बज़े से ही यह storyline पे जो protagonist था उसने खुद के team में कीम नमून को recruit किया था इवें दो कीम नमून एक psychopath था फिर भी दोगजा यहाँ पे सोचते कि क्या सच में उसे खुद की hidden power को use करना होगा यहाँ पे दोगजा का system उसे कहता है कि वो already खुद का unique skill omniscent readers view of point में जा चुका है तेके तो दोगजा हैरान हो जाता है इवें उसे भी नहीं पता था कि यह omniscent reader viewpoint असलियत पे है क्या अब यहाँ पे train के अंदर हल चल और जदा बढ़ जाता है because कुछ-कुछ लोगों को अब भी यहाँ पे insects नहीं मिल रहा था वो लोग यहाँ पे पूड़ा कोशिश कर रहे थे इंक से इसको ढूड़ने का तब यहाँ पे उन लोगों को डोगजा एंट किम नमून के बीच में जो fight हो रहा है उसका sound भी सुनाई देता है किम नमून तब भी डोगजा की उपर punches मारे जा रहा था बर डोगजा तो यहाँ पे उसन सारे के सारे punches को dodge कर रहा था यह देखके तो किम नमून बहुत जादा गुसा हो जाता है और डोगजा को कहता है कि वो डोगजा की उपर एक successful hit क्यों नहीं दे पाड़ा है अब यही चीज था डोगजा का unique skill डोगजा यहाँ पे पहले से ही पता कर पाता था कि उसका opponent यहाँ पे next move क्या करने वाला है इसी वज़े से उसका reaction time बहुत ज़्यादा कम लगता था उन सारे attacks को dodge करने के लिए बट यहाँ पे डोगजा इन powerful punches को dodge करते करते थक भी जाता है यहाँ पे किम नमून दोगजा को फुड़ा बहुत distract करके उसके face के उपर direct एक punch मारने का कोशिश करता है बट डोगजा उस punch को भी यहाँ प पर सोच रहाता कि वो अभी के लिए इन सारे punches को सिर्फ dodge कर सकता है ओफेंस में जाना अभी उसके लिए possible नहीं है उसे सिर्फ और सिर्फ थोड़ा बहुत और time को यहाँ पर buy करना पड़ेगा खुद के लिए डोगजा यहाँ पर किम नमून को कहता है कि उसके पास अभी सि यहाँ पर मारा जाता है तो किम नमून इस scenario को clear कर देगा जिसके वज़े से वो यहाँ पर बच जाएगा यह डोगजा होने नहीं दे सकता यहाँ पर कुछ भी हो जाए डोगजा को इस old lady को बचाना ही होगा तभी किम नमून खुद के pocket से एक knife को बहार निकालता है वो यहा इसा adult ऐसा कुछ करेगा यह किम नमून को पहले से ही पता था तभी किम नमून खुद के एक और skill को unintentionally डोगजा के उपर use करता है एड़ इस skill के through डोगजा के body के उपर किम नमून का जो knife था वो एक powerful strike देता है अब डोगजा तो उस strike के mean impact को dodge करने में successful हो गया था बट problem यहा को थोड़ा बहुत चोटे लगता है कि नमून तो यहाँ पे उस old lady को मानने के लिए पूरी तरीका से पागल हो गया था बट डोगजा यहाँ पे उस old lady को carry करने लगता है उसके body के पास अब और जादा energy बचा नहीं था बट फिर भी उसे यहाँ पे कुछ भी करकि इस old lady को बचाना था दोगजा को भी यहाँ पे पता था कि वो खुद के death डोड के पास ही खड़ा हुआ है यहाँ पे अगर डोगजा इस वाले fight को कीम नमून से हार जाता है तो दोगजा भी यहाँ पे मारा जाएगा यह था the survival of the fittest यह एक simple world नहीं था जहाँ पे लोग रह सकते थे पर तभी यहाँ पे डोगजा सोचता है कि यहाँ पे ऐसा पहली बार तो नहीं हो रहा है नॉर्मल वर्ल्ड पे भी कुछ इसी तरीगे का चीज़े होता था जब वीक की उपर यहाँ पे strong dominant करते थे and strong यहाँ पे वीक को hunt करते थे दिन बदिन डोगजा जब इस वर्ल्ड प कहता है कि वो तो अब खुद के पैर पे खड़ा भी नहीं हो सकता तो यहाँ पे kim namun को इस चीज़ को यहीं पे खतम करना चाहिए सायद से तभी डोगजा kim namun के आखों में देखता है डोगजा यहाँ पे खड़े होके kim namun को seriously पूछ लेता है कि वो तो एक high school student है तो यहाँ पे क्या लगता है कि insects है उनका xb living being होगा अब kim namun तो यहाँ पे डोगजा कोई बी बातों का समझ नहीं आ रहा था वो यहाँ पे डोगजा को कहता है कि वो कहना क्या चाहता है तभी kim namun के हातों में एक और insect था वो यहाँ पे kim namun को कहता है कि वो इस चीज़ का answer भी अभी जाएगा डोगजा उस वाले insect को भी मार डालता है खुद के आतों से अब इस वाले insect के अंदर उसका एक्स था जिसको भी डोगजा ने मार डाला था जिस वज़े से यहाँ पे डोगजा को बहुत सारे rewards मिलता है इन सारे additional kills की वज़े से even kim namun भी यह देखे बहुत जादा है जरान हो गया था वह यहाँ पे गुस्से में डोगजा को कहता है कि उसे कैसे पता होगा यह question के answer के बारे में और फिर से डोगजा के उपर attack कर देता है खुद के knife से बट डोगजा तब यहाँ पे खुद के reflexes को use करते है पीछे हटता है और खुद के system को कहता है 2700 points को उसके stamina के उपर लगा देने के लिए अब यहाँ पे किम नमून जब खुद के swords से डोगजा के body के उपर attack भी करता है बट उस attack का यहाँ पे कोई भी असर नहीं होता डोगजा को एक खरोसता नहीं लगता किम नमून भी यहाँ पे हैरान हो जाता है यह चीज़ देखके किन नमून दोगजा को पूछ लेता है कि उसके body के साथ अजानक से क्या हुआ तब ही दोगजा यहाँ पे कहता है कि एक grasshopper खुद के mating season में लग भग 101 को खुद के body के अंदर रखता है यहाँ पे दोगजा ने उन सारे के सारे insects को मार दिया था दोगजा यहाँ पे बहुत ज़्यास हो पूड़ा सा डड़ने लगता है वो खुद के knife से और भी बहुत सारे स्ट्राइक देता है डोगजा के body के उपर वो यहाँ पे दोगजा को पूज लेता है कि वो यहाँ पे मर क्यूं नहीं रहा है इम नमून तो यहाँ पे फूड़ा कोशिश कर रहा था डोगजा को मारने का बर डोगजा वो ही पे खड़ा रहाता है उसे कुछ करने का जरूरत ही नहीं था यहाँ पे धीरे धीरे करके time over होने लगता है जो timer था वो zero पे पहुंच जाता है अब उस bogey में मौजू जितने सारे लोगों ने यहाँ पे एक kill हासिल नहीं किया था वो सब के सब मारे ज जाता है तो आई हो आप लोगों को आज का यह वाला explanation अच्छा लगा बात वरड़ाएं पर इसी तरीकी का explanation सुनने के लिए मेरे चैनल को सब्स्राइब कीजिए और उससे के साथ सान नोटिफिकेशन बिल को भी दबाजिए जिससे मेरे में नए नए वीडियो का notification आप को मिलता रहेगा so thank you for watching thank you for listening see you soon next time goodbye